आज हम आपके लिए ऐसा टॉपिक लेके आए हैं कि जिस टॉपिक से और जिस ट्रिक से वह टॉपिक आपको ऐसे ट्रिक बताएगा कि आपका खुद का कम्प्यूटर ये लैप्टाप आपका वेलकम करेगा सागत करेगा जी हां सही सुना है जब आपने कम्प्यूटर को आन करेंगे या लैप्टाप को आन करेंगे तो वो आपका नाम लेगा जैसे कि ये हमारा लैप्टाप है हम इसको आन करते हैं मैंने आन किया तो अभी जब ये आन होगा तो ये हमारा नाम लेगा देखिए ये कम्प्यूटर हमारा आन हो रहा है यानि कि laptop on हो रहा है अभी इस में हम password input करते हैं जी आपने सही सुना इसने हमारा नाम लिया है कि विलकम अब्दुलवाहिद खान टू योर पीसी आप भी अगर चाहते हैं कि आपका computer आपका laptop आपका इसी तरह नाम ले तो आप देखते हैं इस वीडियो को अगर आपने हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब करने और वीडियो को अगर वीडियो कर अच्छा रगे तो लाइक और अपने दोस्तों में शेयर जरूर करें चलिए शुरू करते हैं इसके लिए आपको क्या करना पढ़े सबसे पहले हम आपको बताते हैं इसके थोड़ी सी कोडिंग करने पढ़ेगी आपoca अपने कंप्जिट्र में नोटवश्व अपने क्योंच में इस्पीच दो चीज़ों को इस्पीक और स्पीच को में डिम अज़े दिम माल लिया है उसके बाद हमने इस्पीक क्या करेगा इस्पीक इकॉल तू इन्वर्ट कामाज के इस्तमाल करेंगे अब यहां पर हमें जो चीज बुलबाना है कंप्यूटर से याई वो कंप्यूटर किस चीज़ का नाम लेगा हम यह रिखेंगे वेलकम to my PC यह अपना नाम लिख सकते हैं इंवर्ट कामा को प्रोस करें फिर उसके बाद हम सेट स्पीच इकुल टू क्रियेट ऑबजेक्ट इंवर्ट कामा को स्टार्ट इंवर्ट कामा स्टार्ट और यहां पर लिखेंगे स्पीच इसके पाद हमें लिखना है स्पीच स्पीच इस्पीच स्पीक स्पेस देखके स्पीक का हम इस्तिमाद का यह हमने कोडिंग के लिए जरा सी कोडिंग है आप इसको हमें रहा सा ध्यान रखना है कि फाइल को हम जब सेब करें तो यह सेब करते वक्त हमें यहां पे नाम कुछ भी हम डाल सकते हैं इस्पीक माइन नेम कुछ भी डाल सकते हूं और डॉट भी भी एस यह हमें इसका एक्सेंशन देना पड़ेगा और इसको हम आप सेब कर देंगे अ क्वह हम सेब करेंगे तो हम देखेंगे यह हमारे फाइल इस तरीके से रेडिक अब इस फाइल को हमें कहां पर रखना है जिससे हमारा computer नाम ले या जो हमने वहां पर input के हैं वर्स वो वर्स बोले computer सबसे पहले हम यहां से इसको पूपी कर लेते हैं अब हम computer में आते हैं ऐसा यहां पर एक चीज हमें जो ध्यान देने वाली है जो यह है कि हमारी जो file या अखा fall जो होती हैं तुर तो सारी falls को वर हम unhidden कर लेगे तो हम अपने view में जाके यहां से hidden items पर click करें तो hidden items भी हमारे unhide हो जाएएगे अगर हम tick हटा देंगे तो वो फिर hide हो जाएगे तो hidden पर tick लगा देंगे तो वो unhide हो जाएगे जिससे की भी जी इसे खेश्डिन आए अमारे फोल्डर इनहीं कर विल्ट है जले हम सी में जाते हैं सीओं राइम में जाते हैं यूज जाते हैं тоб zoo में यहां से अपना इस्तेमाल करते हैं symbi यहां पर बहुत सारे नाम होंगे एप डाटा जोगी हिदन था यहां फिर से ओपन करते हैं अब फिर उसके बाद हम यहां पर लोकल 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 लो है रोमिंग में जाते हैं जाने के बाद माइक्रोसऑट में जाएंगे मैक्रोसऑट में गाने के बाद रवीद्व जाएंगे लन découv में यहां पर देखेंगे स्टार्ट मेने में मिलेंगे इसैने के बाद प्रोगां में भी आप þेलेग अधीक है कर सकते हैं और हम उपना वहाँ सब्सक्राइब करेंगे हैं अपना कम्प्प्सक्राइब करें अब अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा है तो हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें वीडियो को लाइक करें और लोगों उसको शेर दुरूल करें थाइंक्यू शुक्रिया